मुकम करोति वाचालं पंगुम लंगयते गिरिम यतक्रिपा तमहं मंदे परमानंद माधपं। सरवे भवंतु सुखिनाह, सरवे संतु निरामयाह, सरवे वद्राणी पश्यन्तु मा कस्चित दुख भाग पवेद। अकाश अशित विग्यर हा, सब्दो वईशेश का हैं ila Ka är di offerings, the कि मद्रे फजत विशेश के उपादान को किया गया? reward वईशेश का हम wraz? तो आकास में सब्द से बिनना अन्य कोई विशेस गुण नहीं है, इसको सुचित करने के लिए ग्रंधकार ने वैसी शिकोई गुण ऐसा कहा है, ऐसा कहिने से आकास का गुण सब्द है, ऐसा कहिने से आकास में प्रमाढ भी प्रदर्शित होता है, ठीक, अब देखिए, इस पर हम लोग चर्चा कर रहे थे, तो ग्रंधकार एक स्टेप बना करके क्रमा सहा आगे बढ़ रहे हैं, तो उन्होंने पहले क्या किया, सब्दो गुण हां, चक्षुर ग्रहन, योग्य, बहिर इंद्रे, ग्राय, जातिम, त्वात, परसभात, यहां पर किसी-किसी पुस्त तो इस के द्वारा हम सब्दा की सिद्डी भी कर सकते हैं, तो यहां पर हमने गुर्णत्यों को हमने साथि बनाया, चक्षुर ग्रहन, योग्य, बहिर इंद्रे, ग्राय, जातिम, त्वात, यहां तो बनाया, सपर्षा हमारा द्रिष्ठानत हो गया तो चक्षुर ग्रहन अयोग्य बहिरिंद्रे ग्रहय जाती है स्पर्षत्व जाती है क्योंकि स्पर्ष का प्रत्यक्ष तो गिंद्रे के द्वारा होता है तो स्पर्षत्व का प्रत्यक्ष भी तो गिंद्रे के द्वारा होगा चक्षुर इंद्रे के द्वारा स्पर्षत्व प्रत्यक्ष्य नहीं होता है , जक्षुर ग्रहान अयोग्य बहरेंद्र्यय ग्रहय जो जाती है सिफर्ष तो जाती है और वेली तारीचमें मत्व स्पर्ष में चला गया और सिफर्ष गूण है और विशेस गुण है उसे प्रकार से सब्द का प्रत्यक्ष शुरत्रेंद्रे के द्वारा होता है चक्षुरेंद्रे के द्वारा नहीं होता तो सब्द में रहने वाली जो सब्दत जाती है उसका प्रत्यक्ष भी चक्षुरेंद्रे के द्वारा नहीं होगा तो चक्षुरेंद्रे के द्वारा होगा तो चक्षुरेंद्र अथो अभीशेस गुणत्तों की शिद्धी हो गई अशाब कह सकते हैं उसके बाद क्या सिद्ध कर रहे हैं ग्रंदाकार सब्द में द्रभ्य समवेत तो सिद्ध किया सब्दा disrupted क्या जो भी गुण होता है वः द्रभ्य में समवाय शंब्वाइ से रहता है इसमें कोई किसी को संदे नहीं है, आप लोग जितने भी नियाय सासर पढ़ रहे हैं, सबको ग्यात है कि गुण द्रभ्य में समवाय सम्मन से रहता है, अतहा सब्द भी गुण है, तो उसमें द्रभ्य समवे तर्तु की सिद्धी हो जाएगी, ठीक है, तो अब इस पर हमने च संदगाने, उनकी मन में क्या परिशेसान माने, सब्द अश्ट द्रभ्य तरिक्त द्रभ्य सित्धा, प्रिथिव्यादे जो अश्ट द्रभ्य हैं, आकास को अभी छोड़ दीजी आप, क्यूंकि आकास की सिद्धी हम करने जा रहे हैं, तो अन्य जो आठ द्रभ्य है, क्यूंकि जो प्रशिद्ध आठ द्रभ्य हैं, उनमें सब्द रहता नहीं, उनमें आश्रत नहीं, और गुण होने के कारण द्रभ्य आश्रत है, तो जो द्रभ्य में आश्रत हो, और प्रशिद्ध अश्ट द्रभ्य में आश्रत नहीं, तो परिशेसाद क्या शिद्ध पारा ग्रांधकार को ऐस्था दृब्वया शृतत्त्ता शिद्धा करना है तो इसके लिए पहले है च자를 कुद्ध करने होगी खेश लिए कहानी होगी के उस दृबब्य तब जा करके अश्ठ द्रभ्यात्त द्रभ्यात्रिक्त द्रभ्यशित्वतात्य की सिद्धी होती है। अधा उन्होंने पहले द्रब्या स्रितत्त को शिद्ध किया है विशेशे को सब्दा द्रब्या समवेता है यह जो अन्मान आमने प्रदशन किया है तो सब्द में क्या सिद्ध होता है द्रब्या समवेतत्त अर्थाद द्रब्या स्रितत्त यहां पर संबंद का परवेश नही प्रशिद्ध जो आठ द्रभ्य हैं प्रतिव्यादी उनमें सब्दा आशिरत नहीं हो सकता ये शिद्ध करना है तो जब ये शिद्ध हो जाएगा तो ये तो के दोनों गटक जब शिद्ध हो जाएंगे तब अश्टा द्रभ्यात रिक तब द्रभ्यात शिद्ध की शिद्ध प्रदर्शित करेंगे तो पहला जो अनुमान है परिशेश अनुमान में विशेशन को सिद्धा करते के लिए पहला अनुमान है सब्दो नस पर्सवाद विशेश गुणा हां अगनी संयोगा समवाई कारण कत्वा भावे सती अकारण गुणपूर्वग प्रत्यक्षत्वात सुखवात यह मुक्तावली के पंग्ति है इसको हम थोड़ा अच्छे से समझते हैं ठीक है अनुमान बहुत महत्त पुना है रोचके सब्दह सपर्सवाद विशेश गुणत्वा भावान नस पर्सवाद विशेश गुणा हां लिखा है इसको आप साध्य बनाने में आमको अकारण गुणपूरुवा कत्वश गुणत्व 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 अकारण बुन पूर्वकत तो क्या है प्रत्यक्ष तो हम लोग जानते हैं ठीक है तो पहले हम येतु को समझते हैं उसके बार देखते हैं कि येतु पक्षे में है की नहीं द्रिश्टांता में है की नहीं ब्याप्ति बंद रही की नहीं बंद रही है इसको हम क्रमसह देखते जाएंगे ठीक है अब देखिए को पहले साथ्धी को देख लेते हैं सपर्सवध विशेश गुणत्वा अर्थ क्या है सपर्सवत रवाल वुशेश गुन आर्थ गुण फिर्थिभी जल तेज बायु यह जो चार द्रभ्य है इनमें सपर्ष रहता है अप जानते हैं तो सपर्षबत हो गया प्रिथिभी चतुष्टे तये साम विशेस गुण हाँ सपर्षबत का जो विशसकुण होगा तो प्रितिविय का विशसकुण रूप रशाधी होंगे जल में भी रूप है, रस है ठीक है, आप लोग tricky जानते हैं कि प्रितिविय में 14 गुण है जलप चिठी प्रायर वृताम XL जल में 14 गुण है ठीक है रूप में रस में है । अब हमारा साद्य क्या है डिष्टान्ट में पहले हमनों प्रत्य घेदुकों सुख को हमने डिष्टान्ट बनाया है तो शुख किस का गुण है आत्मा का गुण है, वो पृतिवी जाल तेज भायो में से किसी का गुण है क्या? नहीं है, तो सुख स्पर्षवत विशेस गुण नहीं है, स्पर्षवत का पृतिवाज चतुष्टे का विशेस गुण नहीं है, आत्मा का विशेस गुण है और आत्मा तो स्पर्षवत सब्द में देख लेते हैं सब्द पृतिवी जल तेज भायू में नहीं रहे था यह हमको शिद्धा करना है कि सब्द पृतिवी जल तेज भायू का विश्यस्गून नहीं है सब्द पृतिवी जल तेज भायू उनका विश्यस्गून सब्द नहीं हो सकता अब हेतु पर देखते हैं यह तुई है हमारा अगनी संयोगा समवाई कारण कत्वा भावे सती अकारण गुण पूर्व कत्वे सती प्रत्यक्षत्वम तीन दल है तो पहला दल है अगनी सैयोगा समभाई कारण कट्वा भाव पाक तहां होता है केवल प्रिथिवी में ही होता है तो प्रिथिवी में अगनी संयोग से पाक से जो रूपरास गंदस परस उत्पन्न होते हैं उन रूपरास गंदस परस की पती असम्भाई कारण को उने वो अगनी संयोग है तो अगनी संयोगा सम्भाई कारण कत्व का रहेगा फिरतिवी में पाक के द्वारा जो रूपरस गनस परस उत्पन हुए है उनमें अगनी संयोगा सम्भाई कारण कत्व है अमारा जो द्रिष्टान दे सुख उसमें अगनी संयोगा सम्भाई कारण कत्व है क्या अगनी संयोग के द्वारा सुख की उत्पत्ती होती है क्या पाक के द्वारा सुख की उत्पत्ती होती है क्या नहीं होती है सुख तो आत्मा का गुणे सुख के प्रतिया संभाय कारण तो आत्मा मन संयोग होता है वायू होता ही अग्नि वह सुख के प्रथिया संवाय कारण नहीं होता तो अग्नि सभाव संवाय कारण का त्वाभ हाव यह हमारे सुख में आ गया ठीक है तो देखें हमको द्यान क्या देना है कि प्रितिवी जल्द जबायू के जो गुण होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं उनका सभाब क्या है तो सभाब सब्द में है कि नहीं है आमको देखना है मिल गया तो हम कही सकते हैं कि नहीं प्रिथिविय जल्द बायों का गुण सब्द है यह वो बिलक्षण है तो कहेंगे नहीं हो सकता तो हमको शिद्द करना कि नहीं हो सकता बिलक्षणता दिखाने तो तो प्रितिमी में कुछ गुण ऐसे होते हैं, जो पाकज होते हैं, अर्थात उनके प्रति अगनी संयोग असम्माय कारण होता है, और जो हमारा दिश्टान तो आमने बनाया है सुख को, उसमें अगनी संयोग असम्माय कारण नहीं है, अगनी संयोग असम्माय कारण कत्वा भ उत्पत्ति में तो हैं जो समझोगें लीकुराइबां existem यहां है क्राइबुमे है। कारण में उत्पति गुन खुंगें उत्पत्ति होते हैं उनको हम कारण गुण पूर्वा कहते हैं देशे कपाल से गट की उत्पत्ती हुई तो कपाल के जो गुण है रूप रास गन्नस परसे जो भी गुण कपाल में उनके द्वारा कट में रूप रास गन्नस परसे आधिक गुण की उत्पत्ती होती है तो गाट में दो रूप रास गन्न स्वर से उत्पन्न हुआ, वह कारण गुण पूर्वक है। तो अबयव का गुण से अबयवी में जो गुण उत्पन्न हुए, उनको हम कहते हैं कारण गुण पूर्वक और गाट को आप पका देंगे बठी के, तो फिर वहां पूर्व उरुपादे का नाशोकर के नेमिन उरुपादे की उत्पत्ति होगी। तो वह कारण गुण पूर जो अगनी साइवुगा सम्माय कारणक होते हैं कुछ गुण ऐसे होते हैं जो कारण गुण पूर्वक होते हैं , जल में फाः में और टका , बजो अडंवि युण होगे। तो उत्पन्न होंगे। ? जल emphasize गुण होगे उत्पन्न मरें उत्पन्न होँगे। सल्प्रही के उत्पती होती है जल में तेज में और बावयों में तीनों जगह परूँ ठीक है तो प्रिथिवी जल शलतेज शुक अकारण गुण पूर्वक है, कारण गुण पूर्वक नहीं अर्थाद, कारण के गुण से कारे में जो गुण उत्पन होता है, उसको न कारण गुण पूर्वक कहते हैं, कपाल के गुण से गट में जो गुण उत्पन होगा, वह कारण गुण पूर्वक है, शुक तो कहते हैं कि शुख जो कारण गुण पूर्वग है किन्तो यसी बात नहीं है आत्मा का कोई कारण होता ही नहीं है अता है कारण के गुण से कारे में गुण उत्पन हुआ यह जो बात हैं सुख के लिए नहीं कह सकते हैं अता सुख कारण गुण पूर्वग है ठीक है कितना दल के परमानों का रूप है उता है नित्य के परमानु दल के परमानु की फुने के परमानु के तो रूपहा नश्परसा है। नित्य होने कार्थ क्या हुआ अगनी संयोगा समभाई कारण कत्वा भाव एहतु का पहला दल वहां गड़ जाता है जलके परमानों के रूप में और अकारण गुण पूरवग भी ओ तो कारण गुण पूरवग है नहीं नित्य है कारण के गुण से उसकी उत्पत्ति हुई इसी बात है नहीं आता हो अकारण गुण पूरवग भी हो गया ठीक इसके लिए उन्हें प्रत्यक्षत्त भी होना चाहिए तो जो प्रिथिव्यादी के जो गुण है जिन में अगनी संयोगा सम्भाई कारण कत्वा भाव भी है अकारण गुण पूरवग अकारण पूरव अगनी संयोगा सम्भाई कत्वा भाव तो पहला जो दल है अगनी संयोगा सम्भाई कारण कत्वा भाव तो सुख में कटाते हैं आम लोग सुख के प्रति अगनी संयोगा सम्भाई कारण नहीं होता अगनी संयोगा सम्भाई कारण किसके प्रति होता है जो पाक जरूपादी है पाक के द्वारा प्रति भी में जरूप रस गंदस परस उत्पन होते हैं उनके प्रति अगनी संयोगा सम्भाई कारण होता है सुख के और आमारे सब्द में भी है, अब हम हेतु को पक्षि में भी ले जाते हैं, दिश्टांत में भी ले जाते हैं, सब्द के प्रति भी अगनी सहयोगा सम्माई कारण नहीं होती है, तो अगनी सहयोगा सम्माई कारण कत्वा भाब, जो हेतु है, वो हमारे सुख में भी है, और कारण के गुण से अवयव के गुण से अवयवी में जो गुण उत्पन होते हैं उनको हम कारण गुण पूर्वक कहते हैं तो प्रित्वी में अवयव करम से जब प्रित्वी की उत्पत्ति परमान देनों करम से होती है वहाँ पर अवयव के गुण से अवयवी में जो गुण आता हा शुक्वम कारण गुण पूर्वक नहीं कहते हैं वह अकारण गुण पूर्वक है कारण के गुण से जो गुण उत्पर्ण होते हैं हो कारण गुण पूर्वक उससे बिन्न सब गुण अकारण गुण पूर्वक तो शुक में अकारण गुण पूर्वक करते हैं यह स स्थिति नहीं है अता सब्द अकारण गुनपूर्वग है अब प्रत्यक्षत्व की बात करें तो सुख का भी प्रत्यक्षत्व होता है मन के द्वारा तो प्रत्यक्षत्व में रहता है अब सब्द रुप्ज पक्षे उसका भी हम स्रवन इंद्रिय से पक्षे प्रत्यक्षे यह था शुखम ठीक है आप शुख दुख और भी कोई अनुमान द्रिष्टान्त बना सकते हैं आपने यामनिया सुख को द्रिष्टान्त बनाया तो व्याप्तिकर्णा हो गया और हमारा पक्षय सब्द उसमें हेतू रहता है अगनी सहयोगा समवाई कारण कत्वा भाब भी ह अकारण कुन पूरवकत तो भी है प्रत्यक्षत भी है अतहा सब्द में सपर्शवत विश्यस गुन अत्वाग आपकी सिद्धी हो गई सब्द सपर्शवत जो द्रभ्य पृत्वी जलतेजवायो उनका विश्यस गुन सब्द नहीं हो सकता ठीक है एक ग्रंथकार ने अनु बनाया अब इस अनुमानों थोड़ा सा पत्यक्रत करते हैं वह से अभी आप जिस प्रकार से मैंने व्याक्या किये उस द्रिश्टिकोंट से आपको पत्यक्रत समझभी आगया होगा में लिमान नेता है ठीक है फिर भी हम लोग देखते हैं ग्रंथकार ने जोसकी सही लिए पाका जरूपादव बेविचार भारनाय सत्यंतम यह जो हेतु है उसमें सत्यंत प्रसम सत्य वाला सत्यंत क्योंकि ग्रंथकार ने एकी जगा सती लिखा है अगनी संयोगा सम्माय कार्ण कत्वा भावे सती हमने तोड़ दिया तो यहां पर हमको दो सती दिखाई दे रहा है इतना गुणपूर्व कत्वे से प्रत्यक्षत्वा यह तो बनाये तो इतने चोटे यह तो बनाने से आपकी साथ्वय के सिध्जी हो जाएगी आपकी अविष्ट सिद्धी वो सकती है तो इतना लंबा यह तो बनाने के क्या जरूर थे यह तुम्हे अगरी सेयवगा सम्माई कारण कत्वा भाव इस विशेशन के क्या आवसेकता है यह वगया प्रस्ण इस प्रस्ण का उत्तर है यह जो रूप में बेविचार हो जाएगा तो बेविचार का मोता है यह तु रहे और साध्य न रहे ठीक है अभी तक तो आप क्लियर हो चुकी होंगे साधारन बेविचार अने कांतिक यहां पर हेतु तो बिद्यमान हो और साध्य न हो तो बेविचार होता है पहले साध्य देख ले थे स्पर्शबत विशेश गुणत्वा भाव कहां पर हमको बेविचार दिखाना है पाकज रूप में तो प्रित्वी में पाक के द्वारा जो रूप उत्पन हुआ वह जो रूप स्पर्शबत का विशेश गुणत्वा भाव नहीं रहेगा जो सपर्शबत विशेश गुणत्व पाक जूप में पाका जूप में पाक जूप में सपर्शबत विशेश गुणत्वा भाव नहीं है ठीके अब यहां यह तो रहा घैया तो क्या होगा बेयकायगा अब देखिए पाकाज रूप में अब है तो क्या है अकारन गुण पूर्बग अत्य है य्चेत अधिय प्रत्यक्षत्य प 150 अननेले स्वस्चेता है तो पाकाज रूप और हम पूर्बग फूर्बग है SU421 laughs आता हा जो पाकज रूप है वो कारण गुण पूर्वक नहीं होता वो अकारण गुण पूर्वक अगया हम और प्रत्यक्चत्व हैं पाकज रूप का हम प्रत्यक्चत्व हैं तो अकारण गुण पूर्वक अगया है प्रत्यक्चत्व है अर्था पाकज रूप में हे तु है पाकाज रूपे वो अगनी सैयोगा सम्भाई कारण के हैं अगनि सायोगा संभाय कार्ण कस्वा भाव ये दल पाका जुरूप में नहीं जाएगा जानते ही तो जहां एतो भी नहीं ये तो जहां एतो भी साथ्धी भी नहीं तो वहां कोई ब對不起IR की संभावना नहीं होती है कोrange नहीं ही स Fleisch द हा Congo का पदक्रतिक कियां हां मि अब दूसरा देखिए अकारण गुण पूरवकत्व कट्व कहटा दीजे गरंथकार का कहिना हैं तो हमारा है यह तु क्या बचेगा अगनि संयोगा समभाई कारण पूरवकत्व कहने के क्या आवसेक्त है तो एसा कहते तो पट रूप में बेविजार होगा पट का जो रूप है नहीं कि आप लीजें कि तुर आप लीजें कि सफेद तंत्रों के द्वारा सफेद पट की उत्पर्त्ती हुई तो जो सफेद पट है उसमें जो शुकल रूप की अब हमको बेविजार दिखाना इस पट रूप में तो यह तो देख लेते है जहां पर हे तु है और साध्य नहीं है तो बेविजार होगा तो हे तो हेगनी अगनी संभाय कारण कत्वाभा वाल उग सबंटित रूप में होता है होता है तो अगनी सभी आइकने है स्पर्सवत मिश spat merely को रूप से कि स्परहवाद से उसमें पर सभशुत WIL्ण bisa उम्ते नहीं आ साध्यों साध्यों नहीं है और नहीं नहीं है गच्व पर्डूरुप में और HETU है तो साध्य जहाँ पर नहीं है तों व्हाँप मारा जो पॉर्ग कोशे अहं प्रम पार्डूर्ण होता है स्पारण अने कान दीक अनों इसके लिए हमको इस बेविजार को बारण करने के लिए अकारण गुनपूर्बकत्व आमको हेतु में देना है अकारण गुनपूर्बकत्व ठीक अब जो पट रूप है उसमें ठीक ही अग्निसेयोगा सम्भाई कारण कत्व आप हावे प्रत्यक्चत भी है किन्तु वह प्रत्यक्षेति पत नहीं देते हैं तो जल का जो पर्मानु उसमें जो रूप है उसमें बेविचार हो जाएगा के ऐसे होगा अब देखें बेविचार क Germans उसमें जो रूप है उसमें सपर्षबद विशेस गुननत्यव अब इन चलाज जाएगा विचार हो जाएगा तो जल्गा पर्मानों का जो रूप है वो नित्य है अतहा अगनी संयोग उसके प्रतिया सम्माय कारण नहीं होता तो अगनी संयोगा सम्माय कारण कत्व नहीं है अगनी संयोगा सम्माय कारण कत्व भाव है और वो नित्य है तो वो कारण गुण पूरव नहीं होता वो सब अकारण गुणपूरवग कहे जाते हैं तो जल के परमानों का जुरूप है उसमे अकारण गुणपूर्वग है अग्मिस न्यों का सम्माय चाहिता भाब भी है तो हे तो हे और बवसाध्य नई है यह हो गया वेभिचार इस वेभिचार को भारन करने स्कार। प्रत्यक्षत्त ना चाहिए। अब जलका परमाम का प्रत्यक्षत होता है क्या नहीं होता। पर्वाणु का रुक का प्रतेक्ष्य नहीं होता, तो उसमें प्रतेक्ष्य तो नहीं हेई, अर्थात फेज़ती नहीं है, तो अब साध्य भी नहीं है, तो कोई भी विचार खिस्तिती नहीं आएगी, ठीके? हैं तो यह पुता क्या शि קूना कि संद हुआ की सब्दा जो है परशबद का विश्यास गोण नहीं हो सकता फिर्थिवी जल तेज बायो इन चार द्रब्यओं का विश्यास गोण सब्दा नहीं हो सकता है ने को सब्दा नहीं युठ नाहीं तप जा करकेmar तो अभी आपको अच्छे से समय में आया हुआ इस अनमान पर अच्छे से इंदन मनान करिए अधी प्रस्ण ववदा प्रस्ण पूशिएगा अगे बरते हम शब्दों दिक काल मन साम गुण हा बिशेश गुणत्वात रूप वत्व ठीके एक नंतकार की पंक्ति है शब्द जो हे दिक काल मन का गुण नहीं है यही तीन को एक वार यची बार अटा रहे हैं सब्द हा दिक्काल मुनो गुणत्वा भावान एसा करना है तो पक्षे हो गया सब्द दिक्काल मुनो गुणत्वा भाव साध्य हो गया दिक्काल और मन का वो विशेस गुण नहीं हो सकता क्यों विशेस गुणत्वा तो विशेस गुणत्वा अमारे हेतु है यत्र यत्र व बूत बर्ग आस्ट विशेस गुण योगी ना हाँ, आमने साधरने बैदेने प्रक्रम में पड़ा, आत्मा में और भूत बर्ग में, भूत प्रित्वी जल तेज बाय और आकास ये बूत और आत्मा इन छे द्रभ्यों में विशेस गुण रहते हैं, काल, दिक और मन, इन ती द्रभ्यों में कोई विशेस गुण नहीं रहता, और जो सब्द है विशेस गुण है, आता हा, सब्द दिक्काला और मन का गुण नहीं हो सकता, सब्द न दिक्काला मन साम गुणा, विशेस गुणा त्वात, यत्र यत्र विशेस गुणा त्वम, तत्र तत्र दिक्काला म गुनत्वावावः थीकि स्पस्ट एतो सरले इसमें यह आपको समझ में आगया अब एक द्रब्ब्बे बचा आत्मा सब्द का आशरे आत्मा को बना दिया जाए तो करें आत्नों विशेश गुनाहाँ ठीकि अनुमान बनाईये सब्दाह आत्नों विशेश आत्मा के जो विश्यस गुण है कोण बुद्धी, सुख, दुख, इच्चा, दी यह सभा आत्मा की विश्यस गुण है उनका प्रत्यक्ष बैरिंद्रीया के ध्वारा होता है क्या नहीं होता है उनका प्रत्यक्स मन के द्वारा होता है बहिरिंद्रय योग्यत्त आत्मा के विश्यस गुण में नहीं है आत्मा के विश्यस गुण में बहिरिंद्रय योग्यत्त नहीं है बहिरिंद्रय योग्यत्त रुपादी में है और जो रूपादी है वो आत्मा के विशेश गुण नहीं है उसी प्रकार से जो सब्दा अमारा पक्षे उसमें बैरिंद्रियो योग्यत है अता हुँ आत्मा के विशेश गुण भी नहीं हो सकता इन चार का विशेश गुण सब्दा नहीं हो सकता और दिक्काल और मन का विशेश गुण सब्दा नहीं हो सकता और आत्मा भी सब्द का आश्रे नहीं हो सकता क्योंकि आत्मा के जो गुण शुक दुगादी उनका प्रत्यक्ष्य मन के द्वारा होता है बहिर इंद्रे के द्वारा नहीं होता सब्द का प्रत्यक्ष्य वहिर इंद्रे के द्वारा स्रोत्रे इंद्रे के द्वारा होता है अता सब्द आत्मा का विशेज गुण भी नहीं हो सकता इस तर से क्या शिद्ध होगा कि सब्द का जो आसरे है वो अस्ट द्रभ्य से अत्रिक्त द्रभ्य है जो परिशे सानुमान के आदार पर जो प्रसिद्द आइड द्रभ्य है वो सब्द की आच्छे नहीं सकते अताहा सब्द आच्रे कोई अत्री द्रभ्य है तो जो सब्द आधिकर गांट जो नमबंन् द्रभ्य शिद्द हुआ उसका नाम आमने द fire आकास तो सब्द का आश्रे जद्रभ्य वह आकास है इस प्रकार सब्दास रेत्वेन हम लोग आकास के सिद्धी करते हैं ठीक है आगे बरते हैं अब यहाँ पर एक प्रस्ण है नचाव नचाव वायो बहे वेशु सुक्ष्मा सब्द क्रमेन वायो काराण कुण पूर्व कह सब्द अदया उत्प्द्यताम इधी वाच्याम इधी नचावी प्रस्ण क्या है कि ऐसा करते चैम्छ के हम सब्द का आश्रे अब इसक्तधे आ अंड़ेर द्र clan तो सब्द का आश्रें बनाते हैं बायो को अर भायो में कारण गोनफी पूर्वक झास प्रकार सब्दाउबस होत्क जिस प्रकार स्पर्श की उत्पति होती है अवयव के क्रम से अवयवी में उसी प्रकार से सब्दवी आकास में सब्दवी बायु में उत्पन होगा अवयव क्रम से तो पहले सुक्ष में सब्द उत्पन होगा पेर उसके रस्थूल होता हुआ अवयवी क्रम से सब्ध की उतपति हम मान लेते हैं अर्था सब्ध का आसरे बायव मानलो सब्ध कारण गोण पूर्वक है उस्वाम कारण गोण पूर्वक मान लेङगे सब्द उत्पत देताम तो बायु के अवयवे में सुक्ष्मा सब्द क्रम से बायु कारण गुन पूर्वक सब्द उत्पत देताम तो सब्द का आस्रें बायु मान लेंगे और बायु में कारण गुन पूर्वक अवय अवयव अवयवे क्रम से सब्द की उत्पति मान लेते ह इसा मालनो, मैं एसा किसे विर्व प्रष्ण पुछा इसका अंतर ग्रत्र कारदेते हैं इतिन मोवाच्यम ऐयावा द्रवए भावित्वेन बायो विश्यन गुनत्वा भावात सब्ज जोयो ऐयावा द्रवए भावी हैं बायू का जो विचे से गुणे स्पर्स है वो यावत द्रब्य भावी है ठीक है अब यावत द्रब्य भावी किसको कहते है यावत द्रब्य स्थिति काल स्थिति का तम यावत द्रब्य भावी तम जब तक द्रब्य की स्थिति हो जब तक द्रब्य बना रहे तब तक जो उसक जब तक है तब तक बायू में स्पर्श भी रहता है और स्पर्श का नास का होता है जब बायू का नास होता है उसके अनंतर आश्रे नासात नश्यती अमने इसके चर्चा प्रितिवी के निरुपन करते समय किया है कहीं कि प्रितिवी में बाक होने के कारण द्रब्य के नास गुंड का ना सो शकता है किंदू जल तेज बायु आदि में जो भूण रहेती है हैıs bana सपर्श की चर्चा हो रही है तो जब पायू का ना सोल और उसके अनंदर सपर्श का नास होता है तो जब तक बायू हे तब तक ब्रोस हो ए charged नाज है उसको हम यावद्र भावी कहते हैं सब्द ऐसा नहीं है सब्द प्रसम चन में उत्पन्न होता है दुद्यक्षण में रहता है तृद्यक्षण में नस्ट हो जाता है अतहा सब्द अयावद्र भावी है और बायू का जो विशेजगून होता है वो यावद रवे भावी होता है अतहा बायू के विशेजगून और सब्द में बिलक्षणता होने के कारण हम सब्द को बायू का विशेजगून नहीं मान सकते ठीक है तो ये बायू को लेकर एक प्रस्णा आया था कि सब्द का आस्रे आप बायू को मान लो इसका विशेजगून नहीं हो सकता तो ये था बता क्या सिद्ध हुआ कि जो आठ प्रस्णा दरव्य थे उससे बिन नवमम दरव्यम आकासम सिद्ध्यती इस प्रकार से हम लोगों ने आकास को सिद्ध किया ठीक है आगे बढ़ते हैं इंद्री अंतुभवित्षूत्रा मेका सन्न पिपाद इता हम अब आकास की सिद्ध्य हुई तो शरीर इंद्रिय विशे की जर्जा हम लोग सब जगा प्राय करते आ रहे हैं किन्तो आकास का को सरीर नहीं और विशे भी नहीं हिए अगास यंक हम लोग सरासे और के शरीर लगे फिर जर्जा कर रहे हैं कि आठाय का इंद्रिय कि शरूत्रम विफ्वित्ध कुअ oxide अ शरूत्रम को सरीधर्ष्य विशेष्य अभावात इंद्रियम दर्शेथी सरीवी नहीं विशेवी नहीं आकास का अतह इंद्रिय का प्रदर्शन कर रहे हैं इंद्रियम दर्शेथी सपस्ट है अब यहां पर एक प्रस्ण है ननो आकासम लागवाद एकम शिद्धम हमने जो आकास तो आकास एक एक नाना है प्रस्णामा पर आता है तो नाना मानने में कोई युक्ति नहीं एक व्यापक मानने में लागव होता है अतहरा लागव होने के कारण जिस आकास को अमने शिद्ध क्या हो एक है सर्वत्र एक एक आकास है ऐसा कहिने पर कोई समस्या नहीं कोई दिकत लागबाद एकास के शिद्धी हुए है, तो आकास के आप बोलते हो, किन्तु और आकास का इंदरिया बता दे वे शुरत्र इंदरिया, तो प्रत्यक व्यक्ति को तो वो तो प्रत्यक भ्यक्ति के बिंद्ध भिन्न विंनने हैं तो उसको आप आकास के से कहिए सकते हैं ऑद्य कोई रीक्तन दो गत तो ग्रन्तकार क्या करते हैं सद्धाथ बिदाद भिननन स्रोत्राद mango院 भवा दी हतागemy आकास एक है, तथा पी, उपादी है, कर्ण सस्कुली को यहां पर उनने उपादी बताया, शरीर में कर्ण सस्कुली है, यह जो हमारा आकार प्रकार बना हुआ है, इसका नाम ग्रंथका न दे दिया, कर्ण सस्कुली, यह जो दिखाई दे रहा है, आमको बार से, तो कर्ण सस् तो कर्ण सस्कुले वच्छिन्दा आगाश को हम स्रोत्र कहने के कारण स्रोत्र में बिन्द मिन्दा विभार होता है। अब आस्ते में देखा जाए आगास रूप से तो सुरूत रेन्द्रिय एक है उसमें कोई भेद नहीं है। तो भेज जोए उपादिक भेदे जिस प्रकार गटा काश पटा काश कहते हैं आकास एक होने पर भी गटा कास बिंदा हे पटा कास बिंदा हे गटा और पर रूप उपादिके भेद होने के कारण। तो शुरत्र इंद्रिय एक है, आकासर वोने के कारण, तथा पी उपादी के वेद वोने के कारण, शुरत्र इंद्रियम बिन्नम बिन्नम हवदी, ठीक है, तो यह वही आकास की चर्चा, अब हम काल की चर्चा करते हैं, आकास के बाद नमर आया काल, जन्यानाम जनक कालो जगताम आश्रेयो मतह परापरत दितु छना दिश्या दुबादितः तो जन्यानाम जनक काल काल सभी जन्यों का जनक है जितने में जन्य पदार्थ है दुनिया में उन्ह सब की प्रति काल जनक है कारण है, साधारण कारण है, आप लोग जानते हैं कारण दो प्रकार के होते हैं, साधारण कारण और असाधारण कारण, यदि भी हमने पहले तिन प्रकार के कारण के चर्चा की है, समवाई कारण, असमवाई कारण, निमित्र कारण, वो तो ठीक है एक प्रकार की ब्याक्या प्रकारान चरे न, जब हम व्याक्या करते हैं, तो कारण दो प्रकार के होते हैं, कौन-कौन दो प्रकार के होते हैं, साधारन कारण और असाधारन कारण, कार्य सामान्य के प्रती, दुनिया में जितने भी कार्य उत्पन होते हैं, उन सब के प्रती जो कारण होता है, उसको हम साधारन कारण कहते हैं ठीके कुछ गिने हुए इसस तज ज्ञान यतनेच्छा हा कालो द्रिष्टम दिगे वच प्राग भाव प्रतिबंद का भाव कार्ये साधारना स्मिता हा ठीके इस्वर है इस्वर का ज्ञान है आधर हे इसवर की इस्टा है इसर का प्रेद्ण है इस तज्ज्ञान कैक अधिस्ट wrapping और दुनिया में कई भी कुछ भी कारह उत्पन हो उन्हें विद्शब की कारणदette होती है काल की कारणदet विए अरज को नित्य पदार्थ हैं उनका जनक का लें और जगत का आश्रेевид का बेसम्हें सान्याल होत उनका दोना जनक चाल है का कर दोना होगSteách दोना कि थेseninam अब देखिए ये जन्यानाम जनका कहने की पीछे हेतु है, क्योंकि काल सबका आधार है, जिस आधार में कारे की उत्पत्ती होती है, वो आधार में कारण होता है, जिसे चक्र में गट की उत्पत्ती हो रही है, तो चक्र भी तो गट की उत्पती कारण है, उसे प्रकार से काल सब का आधार है तो कोई भी कारी उत्पन हो थो किसी काल में रता है एस कारण बन जाएगा अथ हो जन्य-माद्य के बद्ही जनक होता है कीदय के लाइत यह एए फरहा परत्त धितung treat the thadhiida दो परकार के परत्वा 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 परत तो एदिसके हम चर्चा करेंगे तो आपको मेसेजत वजा भी था कि उसमें चर्चा की है तो अपनोह सेखिए हम देखा होगा कालम निरुपहिते जण्यानामी थी पहले कहा जन्यानाम जनका काल तो काल सभी जन्यों का जनक है उसमें प्रमार दिखा रहे हैं सभी जन्यों का जनक काल कैसे हो सकता है क्योंकि जगताम आस्रे है क्योंकि वो जगत का आस्रे तो इस आस्रे में कोई भी कारिय उत्पन होता है वो आश्रे भी उसके पती कारण है जब यह शिद्ध हो जाएगा कि काल जगत का आश्रे है तब उसमें जन्यानाम जनक हो इसकी भी शिद्धी हो जाएगी ठीक है अब हमको शिद्ध क्या करना है कि काल जगत का आश्रे है काल है पहले शिद्ध करो ना काल है विफो जब सीटों। तब हम मानेंगे कि काल जगद का आस्रे है, फिर जन्ने का जनक है, अभी तो काल की सिदे नहीं हुई है. आप काल को मानते क्यों है, कि किस प्रमाण के आधार पर काल की सिदे आप करते हो ये प्रशनिया पर बना ना है. थे कर स 거지 प्रसन के उत्तर क दीवा काले गटा, सायं काले गटा तिये प्रतिति हमारी हो रहीं है प्रतिति में क्या क्या विशे है जिसे हम गटवत बूतल हम जब कहते हैं तो गटवत बूतल हम कहते हैं तो गट और बूतल बूतल में गट का संबंदर वहाँ पर द्योतित हो रहा है इस प्रकार से उससी प्रकार से इदानिम गटा जब हम बोल रहे हैं तो इदानिम मने बरतमान काले तो बरतमान काल, अभी तो हम काल सिद्ध करने जा रहे हैं, तो काल से महारा विवक्षित पदार तक क्या है, किसको आधार बना करके हम इदानिम गटा बोल रहे हैं, वह सूर्य परिश्पन्द, सूर्य की जो क्रिया है, सूर्य की गटी को आधार बना करके हम इदानिम तदान हो रही है उस प्रतिदि के आधार पर क्या सिद्ध होता है कि सूर्य की जो क्रिया है उसके साथ गड़का कोईनों को सम्मंद है शूर्य क्रिया को प्रतिदि विशे करती है इदानेम गड़का है जो प्रतिदि है यह प्रतिदि सूर्य क्रिया परिश्पंद मतलब क्रिया सूर को ना बुताले घटा कहांगे में इद्मीन घटा कहते है तभी सकते हैं जब घट शूर्य क्रिया के शाथ कोई समभन्ध हो तो どो संभवति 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 संभवत करनेगे सम्म фильм करना पड़ेगा एक जो भी हम सूर्य कर्या औरहर गषट में संभन बनाएंगे वह संब्समीं काल खटक होगा काल को प्रभिश्चा करा करके वह संब्समी discussing एक को एक ऐसा ध्रव्य इकल्बना करने जिसके दोरा सुरी क्रिया और घड़ की में संबंद बन सके वो जो पदार्थ है ओ काल है ठीक है तो जिसे हम संबंद बनाते हैं इस तो संबंद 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 bNA ए स्वास्रे तपन सभी संयोगी थेक्विश्य थे अम की 55 लेंगे शूर्य क्रिया तहसरे तपन जो थे तपन शण disabilities क्रिया का आश्योग दे तपन सूरjin का संयोगि अओने काल है, हमने काल को मान लिया, ठीक है, जो की काल सरो व्यापक है, अतहर सूर्य के साथ भी उसका संयोग है, और उस संयोग की जो काल है, उसका संयोग पुना गट के साथ भी है, ठीक है, तो सूर्य क्रिया का संबंद सूर्य में है, सूर्य का संयोग काल के साथ है, और काल का संय उस परंपरा संबंद होगा इसा वीबुद रभे के में कलपना करेंगे वो जो भीबुद रभे उसी गों हम काल कहते हैं इस प्रकार से बिवू द्रब्य एक द्रब्य की सिद्धी हुई। इस प्रकहर ही तो विधू ध्रब्य के शिद्धी हुई। काल में जब जगत के आस्रेता सिद्धी हुई उसमें जन्य मात्र के जनकतावी सिद्धी हो जाएगी ठीक यह तो एक रम है तो मैं अगरा थोड़ा सापको बता देतां दूबारा तो हम लोग एदानिम तदानिम जो प्रतिति करते हैं उस प्रतिति में सुर्य क्रिया सुर्य को अधार्मान करकी हम सबना अपना काल बढ़ः करते हैं शर्बधा कि इतना चल इतना दुसी अधार अधार मान करकी शुर्य परिष्पंद को बिशह बनाती है और जो बढ़ Yardhan Kap complex को घचल會 तभी इधानियम गड़ा प्रतिती हो रही है, सुर्य क्रिया और गड़ के विद में संबंद होगा, वो साक्षा संबंद बना नहीं सकते हैं, संवाय संबंद भी नहीं हो सकता, तो एक हमको परंपरा संबंद बनाना होगा, जैसे हमने यहां बनाया स्वास्रेत अपन संयोगी संयोगा हम, तो परंपरा संबंद में घड़क जो द्रब्य होगा, जिस द्रब्य का, घड़के साथ भी संबंद है, सुर्य के साथ भी संबंद है, एसा जो द्रब्य है, वो द्रब्य काल है, इस प्रकार से हम काल की सिद्धी करते हैं, ठीके, यहां पर प्रशना आता है, इ बिनिगमना का बिरह हो जाएगा अब आकास को मानेंगे तो प्रस्न करेगा दूसरा दिख को क्यों नहीं मानते फिर कोई तिसरा कहेगा आत्मा को मान लो आत्मा जीवात्मा बिन्दे बिन्दे कौन से जीवात्मा को मानना है तो यह से बिनिगमना बिरह होने के कारण एक हम उ प्रमानात्र की चर्चा है यह हम कल करेंगे तो आज के लिए हम रखते हैं आपका यह जो प्राश्णों आप कमेंट बक्स पर लिख सकते हैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद